हलो एवरीवान कैसे हैं आप सब कैसा कट रहा है आप लोग का लॉक्डाउन पीरिड कॉरिंटन पीरिड आज मैं बनाने वाली हूं आप लोग के रिक्वेस्ट पे पानी पूरी की जो पूरीज होती है वो गुल गपे पानी के पताशे या फिर पुछका कुछ भी आप बोल स यह सूजी की कॉंटिटी गाइस वन फॉर्थ कप सूजी ले रही हूं मैं इतना हम नमक ले लेंगे अटा आई शक्ति का कुकिंग सोडा तो जितना हमने नमक लिया है उतना ही हम सोडा लेंगे पानी लिया है, गरम पानी नहीं लेना है, नॉर्मल पानी लेना है आपको, अब हम इसको गुंदेंगे, पहले हम लोग इस मिक्स्टर को अच्छे से मिला लेंगे, और हम लोग को हार्ड आटा गुंदना है, आटा आपका बहुत सकत होना चीज, बहुत जादा सकत भी नहीं, लेकिन आपको मीडियम सकत बोल सकते हैं, लेकिन ताइट ही रहेगा आटा, जादा पतला नहीं करेंगे, सूजी थोड़ा सा पानी अबसर्ट करते हैं, लेकिन बहुत जादा डीला नहीं करेंगे, अब आप ध्यान से देखिए ये स्टेप, आदा घंटा हो गया है, अब मैं इस आटे को बहुत अच्छे से मसलूंगी, ये स्टेप बहुत जादा इंपोर्टेंट है, यही स्टेप डिसाइड करेगा, कि आपके पानी पूरी जो है, वो क्रिस्पी होंगी या नहीं होंगी हाँ बेटो, तो चली हम लोग आटा मसल ना शुरू करते हैं झाल झाल तो गैस अब मेरा आटा सॉफ्ट हो गया है और मैंने बड़ी बड़ी दो फीडिया बना लिया है इसको मैं अच्छे से बेल लूँगी थोड़ा सा तेल लगाएंगे अच्छे से इसको बेलने के बाद आप कोई भी छोटा धकन ले सकते हैं और उसके साथ आप कट कर सकते हैं सर्कल में ऐसा करने से अक्छली बराबर में जो है साइज वो आता है गुल गप्पे का और इस तरीके से मैंने एक धकन ले लिया था उससे मैं काट रही हूँ गोल गोल तो सभी बराबर साइज में कट हो रही है कुछ खुछ अगर आपको लगे मूटी है कहीं से तो आप उसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं बट कर दो कि सब्सक्राइब यह और एक मैथड है जो मैंने चोटे चोटे पीडिया बना ली है और मैं चोटे चोटे पुरियां बेलूंगी सभी पुडियों को मैंने कपड़े के उपर इसलिए रखा है क्योंकि उसके बाद तलने में आसानी हो जाती है अगर आप एक साथ बेल के रख लें और फिर आप एक साथ तलें तो आसान रहता है नमबर वन नमबर टू और कपड़े पर रखना बहुत ज़रूरी कोई एक साथ से जब अगर वो सूख जाएंगी तो वो दूसरे साथ से अच्छे से फूलेंगी मैं जहां से मैंने शुरू किया था फर्स जो मैंने बेली थी वो वाली मैं पहले डालूँगी देख सकते हैं मैंने तीन-तीन करके डाला है और अपन को पलटना नहीं है पहले पहले एक साथ अच्छे से लाल हो जाए रेड उसके पात आप दूसरे साथ पलटेंगे अगर आप एकदम से दूसरे सेट पलट देंगे तो वो बहुत सॉफ्ट हो जाएंगीumbles जो हाड नहीं होंगी क्रिस्पी नहीं होंगी और भाती ज्याद शाधा सोफ्टनेस आजाएगा अगर आप एकदम से पलट देंगे तो अब देखिए एक साइड में हो चुका है, और मैंने पलट दिया है, और आपको अच्छे से इसको तलना है, एकदम जो डार्क गोल्डन हो जाता है उस तरीके से, तब तक आपको इसको तलना है, सारी पुड़ियां हम इसी तरीके से तल लेंगे, और उसके बाद हम एक्चलिय क्या करेंगे, कि एक दिन इसको रख देंगे, मालीजी आपने शाम को बनाया, तो आप दूसरी दिन इसको शाम को खाएंगे, तो ये बहुत जादा क्रिस्पी हो जाएंगी, और एक भी पुड़ी सॉफ्ट नहीं होगी, सारी पुड़ी करारी और क्रिस्पी लगेंगी खाने में, ये देखिए, सारी की सारी तल के तयार है, और हर किसी का आप कलर देख रहे हूंगे, डार्क गॉल्डन जैसे आया है, तो आपको इसी तरीके से तलना है, ये देखिए, आज, आज जरूर ट्राइक कीजिए, और मुझे टैक कीजिएगा, थैंकियो फर वाचिंग, ये देखिए, झाला ट्कांवा, ये जरूर्क रहिंगा, यें रहणी कीजिए, ये रहो ब्लाद का टॉर्क में कीजिए, रहो ब्लाद मीडिए, मन् с अ correlम्ड़क तल भी маш ticket में कीजिए,